ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ। ਹੈਲੋ एवरीवन, स्वागत है पीए लीगल क्लासेस के यूट्यूब चैनल ते। तो आज हम स्टार्ट करेंगे हमारा जो नेक्स्ट सेक्शन है, that is section 127 127 wrongful confinement. Last lecture में हमने जो wrongful restraint किया था, मेरे को उम्मीद है आपको वो समझ आया होगा। अगर फिर भी आपका कोई किसी तरह का कोई डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। तो आज हम स्टार्ट करते हैं हमारा जो नेक्स्ट सेक्शन है, wrongful confinement क्या है and wrongful restraint and wrongful confinement में क्या डिफरेंसेस रहता है, उसके बारे में बात करेंगे। तो लेक्चर स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पर नए आए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना और वीडियो को शेयर कर देना। और एक आपसे एडवाइस चाहिए कि इसके बाद जो हमारा ये टॉपिक चल रहा है, ये चैप्टर है, इसके बाद हमारा जो kidnapping बचता है, abduction बचता है, force बचता है और क्रिमिनल force बचता है। उसके बाद जो हमारा मेन टॉपिक रहेगा murder रहेगा एंड culpable homicide रहेगा। तो जो उसके बाद bns में बचता है, एक जनरल एक्सेप्शन का टॉपिक बचता है, पनिशमेंट का बचता है और रेप के टॉपिक्स जो बचते हैं। उसके बाद जो हमारी bns है पेपर पर्सपेक्टिव वो कंप्लीट हो जाएगी। तो आपसे एक सजेशन चाहिए। एक तो मैंने माइनर एक्ट सोचा है कि हम जो है रजिस्ट्रेशन एक्ट स्टार्ट कर लें, उसके साथ साथ कौन सा मेजर एक्ट है जो हम स्टार्ट करें, आप उसके बारे में सजेस्ट कर देना कि कौन सा साथ इसमें मेजर एक्ट चलाइए। एक तो मैंने सोचा जहाँ तो हम हिंदू लॉ स्टार्ट कर ले, जहाँ उसके साथ सीआरपीसी जो bnss है वो चला लें। आपकी क्या एडवाइस है, आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में बता देना कि माइनर एक्ट के साथ कौन सा करें, क्योंकि लिमिटेशन तो हमारा ऑलरेडी कवर है। तो और जो माइनर एक्ट है मेरे को यही लगता है कि रजिस्ट्रेशन बचता है, तो रजिस्ट्रेशन तो हम स्टार्ट करेंगे। लेकिन मैंने सोचा है कि पेपर का कोई पता नहीं कब जो है नोटिफिकेशन आउट हो जाए, तो इसलिए हम दो सब्जेक्ट चलाएंगे। और आपको क्या लगता है कि हमें एक ही सब्जेक्ट चलाना चाहिए कि दो ठीक है? अगर दो ठीक है तो एक तो रजिस्ट्रेशन हम माइनर एक्ट करेंगे और इसके साथ और कौन सा मेजर एक्ट करें, आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता देना, क्योंकि लिमिटेशन कवर है, मुस्लिम लॉ हमारा कवर है, ठीक है जी। तो bns भी अब हमारा ऑलमोस्ट कवर हो होने वाला है। हम जे सैटरडे संडे तक हम जो है bns को कवर कर देंगे, जैसा हमने आपसे प्रॉमिस किया है। तो डेफिनेटली जो bns है वो कवर हो जाएगा। प्रॉपर प्लेलिस्ट बन गई है, आप वहाँ से जाकर जो है देख सकते हो, हर एक लेक्चर को जो है एंजॉय कर सकते हो और अपना फीडबैक ज़रूर देना कि आपको लेक्चर कैसा लगा। तो स्टार्ट करते हैं हमारा जो लेक्चर है wrongful confinement. सबसे पहले वर्ड आता है हुएवर। अब हुएवर का मतलब क्या है, बिल्कुल सेम ही रहेगा, मेल रहेगा, फीमेल रहेगा, मेजर आएगा और माइनर आएगा। देन उसके बाद क्या है, wrongfully restraint. अब जहाँ पर भी वर्ड्स यूज़ किया गया है wrongfully restrains any person in such a manner as to prevent that person from proceeding beyond certain circumstantial limits is said to be wrongfully to confine that person. ठीक है, तो अब फिर से लैंग्वेज स्टार्ट करते हैं, वर्ड्स बाय वर्ड्स जो इसकी डिस्कशन करते हैं। तो सबसे पहले हमारा वर्ड है हुएवर। हुएवर का मतलब सेम रहेगा, हुएवर का मतलब बिल्कुल वही सेम आएगा जिसमें मेल आएगा, फीमेल आएगा, मेजर आएगा और माइनर आएगा। तो हुएवर में ऐसा कोई कुछ चेंजेस नहीं है, तो हुएवर का बिल्कुल वो सेम मीनिंग रहेगा। देन उसके बाद क्या है, wrongfully restraint. अब wrongfully restraint क्या है, जो हमने लास्ट लेक्चर सेक्शन 126 में पढ़ा था। wrongful confinement के लिए जरूरी क्या है कि उसमें जितने भी wrongfully restraint की इंपॉर्टेंस असेंशियल्स है वो फुलफिल होने चाहिए, वहां पर wrongful restraint होना चाहिए। अगर वहां पर wrongful restraint नहीं है तब फिर वो wrongful confinement भी नहीं बनेगा। तो wrongful confinement के लिए जरूरी क्या है, वहां पर जितनी भी इंग्रेडिएंट्स हैं wrongful restraint की वो कंप्लीट होनी चाहिए। ठीक है, जितनी भी इंग्रेडिएंट्स हैं wrongful restraint की वो कंप्लीट होनी चाहिए। अगर वो कंप्लीट है तो तभी ऑफेंस आगे जो है wrongful confinement बनेगा। अगर वहां पर wrongful restraint की जो इंग्रेडिएंट्स मिसिंग है तब फिर वो ऑफेंस क्या है, wrongful confinement भी नहीं बनेगा। तो wrongful confinement के लिए ज़रूरी क्या है, रॉन्गफुली रिस्ट्रेन होना। रॉन्गफुली रिस्ट्रेन क्या है वो हमने लास्ट लेक्चर में कवर कर ली है, आप वहां से देख लेना। देन उसके बाद क्या आता है, एनी पर्सन, कोई भी पर्सन है, कैसे, in such manner, in such manner क्या करता है, एज टू प्रिवेंट, रोकता है। क्या करता है, प्रिवेंट करता है किसे, that person from proceeding beyond circumstantial limit. अब जहां पर वर्ड यूज किया गया है बियॉन्ड, अब बियॉन्ड को आप आउटसाइड भी लिख सकते हो, बियॉन्ड को आप क्या है आउटसाइड भी लिख सकते हो कि उसके बियॉन्ड या आउटसाइड क्या है, बियॉन्ड भी लिख सकते हो और वो क्या है आउटसाइड भी लिख सकते हो। देन उसके बाद जो वर्ड्स यूज किया वो क्या होनी चाहिए, सर्टन होनी चाहिए। वो क्या होनी चाहिए, सर्टन होनी चाहिए। ठीक है, आगे इंपॉर्टेंट वर्ड्स क्या है, वो क्या होनी चाहिए, सर्टन, एंड इसके साथ साथ वो क्या होनी चाहिए, डिफाइन होनी चाहिए।
इस चीज़ को आपने याद रखना है। Wrongful confinement के लिए ज़रूरी क्या है? सबसे पहले wrongful restraint की जितनी भी इंग्रेडिएंट्स है वो फुलफिल होनी चाहिए। देन उसके बाद वो पर्सन क्या करता है? प्रिवेंट करता है, रोकता है पर्सन को। कैसे? बियॉन्ड, बियॉन्ड मीन्स आउटसाइड। उसके बाद सर्टन मीन्स कि सर्टन होना चाहिए, वो डिफाइन होना चाहिए, सर्टन एंड डिफाइन। कैसे? सर्कमस्टेंसेस लिमिट, उसे हम क्या बोलेंगे? रॉन्गफुली कन्फाइन दैट पर्सन। ठीक है, रॉन्गफुली कन्फाइन दैट पर्सन। तो ये था हमारा wrongfully confinement, बिल्कुल छोटा सा सेक्शन है क्योंकि हमने जो wrongfully restraint है वो काफ़ी डीपली किया है, तो इसलिए सबसे पहले wrongful confinement के लिए क्या चाहिए हमें? wrongful restraint, उसकी ऑल इंग्रेडिएंट्स चाहिए। और उसके बाद वो पर्सन क्या करता है? रोकता है, प्रिवेंट मीन्स कंट्रोल करता है, उसे रोकता है। क्या करता है? कंट्रोल करता है, रोकता है। किसे? बियॉन्ड, बियॉन्ड मीन्स आउटसाइड जाने से, बाहर जाने से। और वो कैसी होने चाहिए? जो सर्कमस्टांसेस लिमिट्स है वो must be certain and define. जो वो लिमिट्स हैं वो मस्ट बी क्या होनी चाहिए? सर्टन होनी चाहिए और डिफाइन होनी चाहिए। अगर मान लो वो लिमिट्स सर्टन नहीं है, डिफाइन नहीं है, तो तब भी वो ऑफेंस क्या है? रॉन्गफुली confinement का नहीं बनेगा, रॉन्गफुली confinement का वो ऑफेंस है नहीं बनेगा। ठीक है जी। अब ये था हमारा सेक्शन wrongfully confinement. अब आपके मन में ये क्वेश्चन आता होगा कि सेक्शन 157 में जहां पर वर्ड्स यूज कर दिया wrongfully restraint, कि पहले wrongfully restraints की जो इंग्रेडिएंट्स कंप्लीट होनी चाहिए, देन वो wrongfully confinement बनेगा। चलिए ये भी समझ आता है, बियॉन्ड एंड सर्टन भी समझ आता है, लेकिन क्वेश्चन ये है कि इसमें डिफरेंस क्या होगा? wrongful restraint में एंड wrongfully confinement में डिफरेंस क्या रहता है। हमने जैसे wrongfully restraint की एक एग्जांपल ली थी कि मान लो ये वे है, कोई रास्ता गली जाती है जहाँ पर बी है, बी क्या है, ए को रोक देता है, जहाँ से गुजरने नहीं देता, लंघने नहीं देता, तो वो क्या बनता है? wrongfully restraint. कि बी ने क्या किया, ए को रॉन्गफुली रिस्ट्रेन किया, उसे जहाँ पर जाने नहीं देता। वहां पर हमने क्या वर्ड्स क्या था यूज किया था, एनी डायरेक्शन। अगर आपको याद हो, जहां पर वर्ड क्या है, एनी डायरेक्शन, जहां पर वर्ड क्या है, एनी डायरेक्शन। और हमने ये भी किया था कि जहां पर वर्ड ऑल यूज नहीं है, जहां पर वर्ड ऑल यूज नहीं है मीन्स एनी डायरेक्शन, मीन्स जो बी है वो ए को जहां से गुजरने और जहां से इधर से गुजरने से रोकता है, जहां से रोकता है। अब wrongful confinement की एग्जांपल लेते हैं। मान लो ए है और जे बी है, बी क्या करता है, मान लो जहाँ पर रूम है और जो बी है ए को इस रूम में कैद कर लेता है, डिटेन कर लेता है। क्या कर लेता है? डिटेन कर लेता है। अब जे ए है इधर से भी नहीं जा सकता, इधर से भी नहीं जा सकता, इधर से भी नहीं जा सकता और इधर से भी नहीं जा सकता। मीन्स चारों तरफ से वो क्या है, उसे रोका गया है। तो यही डिफरेंस है। wrongful confinement के आपको चारों तरफ से रोका जाएगा, किसी डायरेक्शन से आपको जाने नहीं दिया जाता। और जो wrongful restraint है उसे एनी डायरेक्शन, किसी एक डायरेक्शन, चाहे इधर से चाहे उधर से रोका है। लेकिन wrongful confinement में क्या है, आपको चारों तरफ से रोका है। अब इसके ऊपर आपको मैं एक जो है और एग्जांपल देता हूं, प्लीज वन सेकंड का टाइम देना ही। इसके ऊपर आपको एक और एग्जांपल देता हूं। wrongful confinement क्या है? जे है जेल है, जे क्या है, जेल है, जे जेल है और ए पुलिस वाला है। उसने क्या किया, बी को डिटेन किया हुआ है, बी को डिटेन किया हुआ है। अब बी के जो है वो जो रिलीज के हैं उसके बेल के ऑर्डर भी आ जाते हैं, जो बेल के बी को बेल भी मिल जाती है। लेकिन स्टिल जो ए है, स्टिल जो ए है पुलिस, पुलिस ऑफिसर है, वो क्या करता है, बी को डिटेन कर कर रखता है। स्टिल जो है एक बी को डिटेन करके रखता। अब ए जो पुलिस वाला है उसके ऊपर क्या है, wrongful confinement लग सकती है कि उसने क्या है, इलीगल डिटेन किया है। अगर कोर्ट ने ऑर्डर दे दिए, अगर कोर्ट ने बेल के ऑर्डर दे दिए तो ए कैसे उसे डिटेन करके रख सकता है, ए कैसे उसे डिटेन करके रखता। उसने क्या किया है, wrongful confinement मीन्स कि चारों तरफ से रोका है, डिटेन किया। इसे हम क्या बोलेंगे, wrongfully confinement. इसकी कुछ इलस्ट्रेशंस भी है। A causes Z to go within walled space and lock, means कि उसे रोक देता, लॉक कर देता है। और is thus prevent from proceeding in any direction beyond the, अब जहां पर भी वर्ड बियॉन्ड है, circumstances line of wall, means कि उसे चारों तरफ से रोका गया है, तो उसे हम क्या बोलेंगे, wrongful confinement. तो ये था हमारा section wrongful confinement. Sub section 2 में इसकी पनिशमेंट बताई गई है। Whoever wrongfully confine any person shall punished, कितना रहेगा वो सजा कितनी होगी, 1 साल की, और इसमें क्या आएगा, फाइन आएगा 5000 का। ठीक है जी, 5000 का जो फाइन हो सकता है और 1 साल तक की जो सजा हो सकती है। देन उसके बाद जो है आगे, whoever wrongfully confines any person, कितने टाइम तक, 3 डेज तक।
अब इस बात को आपने याद रखना है क्योंकि ये न्यूली सेक्शन कुछ जो प्रोविजंस है ऐड की गई हैं। पहले ipc में ये जो थर्ड क्लॉज है फोर्थ क्लॉज नहीं था। ipc में सिंपल था कि अगर उसने रॉन्गफुली रिस्ट्रेन कर लिया, चाहे वो फिर एक घंटे के लिए किया है, रॉन्गफुली confinement किया, चाहे दस दिन के लिए किया है, चाहे पंद्रह दिन के लिए किया, उसमें जो पनिशमेंट थी वो सेम थी। ipc में जो पनिशमेंट थी वो सेम थी, चाहे उसने क्या किया है, एक दिन के लिए किया है, एक आवर के लिए, एक घंटे के लिए किया है, चाहे वो दस दिन के लिए किया है, ipc में पनिशमेंट सेम थी। ipc में अगर आपने उसे चाहे एक घंटे के लिए कन्फाइन कर लिया, चाहे एक दिन के लिए, दस दिन के लिए, सेम पनिशमेंट थी। वो क्या था, रॉन्गफुली confinement था। लेकिन bns में भी वो क्या है, रॉन्गफुली confinement है, लेकिन जहाँ पर जो है पनिशमेंट डिस्क्राइब कर दी है कि अगर आपने रॉन्गफुली कन्फाइन किया कितने दिन के लिए, तीन दिन के लिए, फॉर द थ्री डेज, जहाँ तीन दिन से ज़्यादा, अगर तो तीन दिन और तीन दिन से ज़्यादा किया है तब सज़ा कितनी होगी, may extend three years, may extend three years और फाइन कितना होगा, टेन थाउजेंड। तो मीन्स टू से जो जहाँ पर हमने wrongful confinement की, ये जो हमने पनिशमेंट किया है, इसका मतलब क्या है, ये लेस देन थ्री डेज है, ये कितना है, लेस देन थ्री डेज है। इसका वो मतलब क्या हुआ कि लेस देन थ्री डेज की अगर आप किसी पर्सन को तीन दिन से कम जो है रॉन्गफुल कन्फाइन करते हो तो आपको सज़ा एक साल की होगी, लेकिन अगर आपने वही उस पर्सन को तीन डे से ज़्यादा, थ्री डेज से ज़्यादा कन्फाइन कर लिया तब सज़ा जो बढ़कर तीन साल हो जाएगी और फाइन भी बढ़कर जो पाँच हज़ार था वो दस हज़ार हो जाएगा। देन उसके बाद आप जो wrongful confinement करते हो कितने टाइम, दस दिन और दस दिन से ज़्यादा, दस दिन है और दस दिन से ज़्यादा, तो तब सज़ा वही बढ़कर कितनी हो जाएगी, पाँच साल की, और फाइन जो है नॉट लेस देन टेन थाउजेंड। जहां पर क्या एक्सटेंड हो सकता था, टेन थाउजेंड तक कोर्ट कर सकता था, मीन्स कि कोर्ट के पास डिस्क्रिप्शन थी कि कोर्ट क्या है टेन थाउजेंड तक फाइन कर सकता था, मीन्स कोर्ट आठ हज़ार भी कर सकता है, नौ हज़ार भी कर सकता है, दस हज़ार भी, लेकिन दस हज़ार से ज़्यादा नहीं। कोर्ट क्या है दस हज़ार भी कर सकता है, नौ हज़ार, आठ हज़ार, सात हज़ार, पाँच हज़ार, जो भी कोर्ट की डिस्क्रिप्शन है जैसा कोर्ट को लगता है, मे एक्सटेंट है जहाँ पर। लेकिन जहाँ पर वर्ड क्या है नॉट लेस देन, जहाँ पर आपको दस हज़ार से ज़्यादा करना ही पड़ेगा, जहाँ पर बाउंड है लेजिस्लेचर ने किया कोर्ट को कि दस हज़ार से कम फाइन नहीं कर सकती कोर्ट। ये डिफरेंस है और ये कुछ इंपॉर्टेंट क्लॉज है, इसे आप याद रखना क्योंकि ये न्यूली ऐड है। ipc में ऐसा नहीं था, ipc में आपने wrongful confinement की, आपने किसी पर्सन को wrongful confinement कर लिया, चाहे वो आपने एक आवर के लिए किया, एक घंटे के लिए किया, एक दिन के लिए किया, दस दिन के लिए किया, सौ दिन के लिए किया, चाहे जितने टाइम मर्जी किया, पनिशमेंट सेम थी, वहाँ पर पनिशमेंट सेम थी, लेकिन जहाँ पर स्लैब्स बना दी है, अगर आपने तीन दिन से कम किया तो आपको एक साल की सज़ा होगी, तीन दिन से ज़्यादा किया तो आपको तीन साल की सज़ा होगी, दस दिन से ज़्यादा किया तो पाँच साल की सज़ा होगी। दस दिन या दस दिन से ज़्यादा, जहाँ पर वर्ड क्या यूज़ किया है, मोर। तो अब ये ना पूछने लग जाना कि अगर सर मान लिया कि सौ दिन के लिए जो डिटेन कर लिया, wrongful restraint कर लिया, तब कितनी पनिशमेंट होगी, ये लगेगी, क्योंकि जहाँ पर वर्ड क्या यूज़ किया है, टेन डेज एंड मोर, कि दस दिन से ऊपर कितना मर्जी है, सौ दिन है, दो सौ दिन है, दस साल है, जितने टाइम के लिए किया है उसमें कितनी पनिशमेंट होगी, पाँच साल की। लेकिन फाइन not less than दस हज़ार से कम नहीं होगा, फाइन दस हज़ार से कम नहीं होगा। तो देन आप इसे देख लेना, इंपॉर्टेंट सेक्शन है क्योंकि कुछ न्यूली प्रोविजंस ऐड की गई है। तो मेरे को उम्मीद है आपको ये लेक्चर समझ आया होगा। लेक्चर कैसा लगा अपना फीडबैक ज़रूर देना, क्योंकि हमें भी अच्छा लगता है कि हमें भी पता लग जाता है कि कैसी जो हमारी जो प्रिपरेशन है वो चल रही है, क्या एक सही डायरेक्शन में वो चल रही है। तो इसलिए आप अपना जो फीडबैक है वो ज़रूर दिया करो। और लास्ट में यही कहना चाहता हूँ कि हमारे जो पेड courses भी चल रहे हैं, अगर आप पेड courses लेना चाहते हो तो आपको जो हमारा व्हाट्सएप नंबर है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप हमें जो मैसेज कर कर उसकी डिटेल्स ले सकते हो। तो थैंक यू, वीडियो को मैक्सिमम शेयर करना। Thank you, thank you very much.